हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Khasta kachori, एमपी और यूपी की मशहूर। ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया, एक कटोरी मैदा लिया, फिर थोड़ी सी अजवाइन लेके हाथ से क्रश करके आटे में डाल दी, थोड़ा सा नमक ऐड किया, तीन चम्मच मैंने रिफाइंड ऐड किया, चाहे तो आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, इससे काफ़ी क्रंची बनती हैं Khasta kachori. फिर धीरे धीरे करके हमें आटा गूंदना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक डो तैयार कर लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा ना ही तो सॉफ्ट होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए, जैसे आप देख सकते हैं। फिर गीले कपड़े से आटे को ढककर रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। फिर मैंने पैन में दो चम्मच तेल लिया, एक छोटी चम्मच जीरा डाला, उसके बाद मैंने थोड़ी सी सौंफ डाली, एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच। उसके बाद मैंने एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी। फिर फ्रेंड्स उसके बाद मैंने एक चम्मच बेसन डाला, अच्छे से मसाले को भून लिया मंदी आग पर। फिर थोड़ा सा नमक, हींग, जीरा पाउडर, भुने हुए जीरे का काला नमक ऐड किया। उसके बाद धनिया पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च। फिर मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया, मूंग की दाल डाल दी जो कि मैंने भिगो कर रखी हुई थी। फिर कढ़ाई में मैंने दो छोटे चम्मच तेल लिया, एक चम्मच जीरा डाला, धनिया डाला साबुत, एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर ऐड किया फ्रेंड्स। उसके बाद टमाटर ऐड कर दिए बारीक कटा हुआ टमाटर के ऊपर से नमक डाल दिया। फिर फ्रेंड्स मैंने बॉइल्ड आलू फोड़ लिए, उसके बाद मैंने ये मसाले में डाल दिए, अच्छे से मसाले में मिक्स कर लिया। दो ग्लास पानी डाल दिया, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितनी आपको ग्रेवी चाहिए फ्रेंड्स। उसके बाद मैंने थोड़ी देर के लिए सब्जी को ढककर रख दिया। फिर मैंने दूसरी तरफ जो दाल बनाई थी उसको हाथ पे पानी लगा के छोटी छोटी बॉल्स बना ली। फिर मैंने सब्जी बन चुकी थी तो मैंने धनिया पत्ती गार्निशिंग करी, बहुत ही स्वादिष्ट लग रही थी। थोड़ी सी खट्टे मीठेपन के लिए मैंने चीनी डाल दी। फिर आटे को मैंने थोड़ा मला और उसकी छोटी छोटी लोई बनाकर अलग रख ली। उसके बाद दोस्तों मैंने लोई को चकले पे रखा और साइड के कॉर्नर्स को फ्लैट कर दिया और बीच में से थोड़ा मोटा ही रखा जिससे कि हमारी कचौड़ी फटे नहीं और अच्छे से सारे में फिलिंग हो जाए। उसके बाद मैंने दाल की स्टफिंग ली और आटे के बीच में रखी, लोई के बीच में, और साइड के कॉर्नर्स बंद करके एक्स्ट्रा आटा अलग निकाल दिया। उसके बाद हाथ की मदद से मैंने कचौड़ी को बड़ा कर लिया। इसी प्रोसेस से मैंने सारी कचौड़ियाँ बना ली और उसके बाद मैंने तेल में डीप फ्राई होने के लिए डाल दी। आपको कचौड़ियाँ जब तक नहीं पलटती नहीं है जब तक कि खुद से ऊपर नहीं आ जाती, और थोड़ा थोड़ा तेल हमें ऊपर से डालते रहना है, इससे क्रंचीनेस आती है। फिर फ्रेंड्स उसके बाद आपको कचौड़ियाँ पलटनी और दोबारा से यही प्रोसेस करना है। ऐसे ही करके हमारी कचौड़ियाँ बनकर एकदम रेडी हो चुकी है, एकदम क्रंची मज़ेदार। इन्हें खाकर आपको मज़ा ही आ जाने वाला है, एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और Subscribe करना ना भूलें फ्रेंड्स। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती समय देने के लिए।